සුරාමේරි මජ්ජපම්මඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරි මජ්ජපම්මඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
वो कहानी आपने सुनी होगी, गाँव में पिक्चरों में देखा होगा, कहते हैं अरे चलियो जंगल में चलियो, शेर आ गया, शेर आ गया, फलाने के लड़के को उठा के ले गया। और जैसे ही आवाज लगती है तो सारे के सारे, कोई खेत में, कोई जंगल में, कोई झोपड़ी में, कोई घर में, कोई पेड़ पे, कोई कहीं, कोई कहीं, सारे अपने अपने लठ, अपने अपनी कुल्हाड़ी, अपने अपने भाले, अपने अपने फावड़े लेके भाग लेते हैं। और सारे आवाज लगाते हैं, कहाँ है शेर, कहाँ है शेर, कहाँ है शेर, और सब शेर के पीछे, और इतनी आवाज लगाते हैं कि शेर की बेचारी की हालत खराब हो जाती है और वो वहीं से भाग जाता है जहाँ से वो घुसने की कोशिश करता है। ये जो आवाज लगाते हैं और ये जो शेर से चिल्लाते हैं, कहाँ है शेर, कहाँ है शेर, कहाँ है शेर, इसको बोलते हैं सोशल विल, जो अभी हमारे होनहार एडवोकेट अभिषेक राजी बार बार जिक्र कर रहे थे, क्योंकि वो लंदन से पढ़ के आए हैं और यहाँ भी बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं, इसलिए वो अंग्रेजी ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। ये सोशल विल जो मतलब है, इसका मतलब है संघ की इच्छा, और संघ की इच्छा का मतलब है कि लोगों की इच्छा, यानी कि शेर आया और दिखाई दिया तो जब एक आवाज लगी तो उस समय सबकी एक इच्छा बन गई लठ लेके भागने की कि शेर को मारना है। फिर किसी का मकान छोटा है, किसी का मकान बड़ा है, कोई पढ़ा है, कोई अनपढ़ है, कोई लिखा है, कोई लूला है, कोई लंगड़ा है, कोई बच्चा है, कोई औरत है, कोई आदमी है, कोई बढ़ई का काम करता है, कोई खेत का काम करता है, कोई लकड़ी का काम करता है, किसी ने कम कपड़े पहने, किसी ने ज्यादा कपड़े पहने, किसी के पास मोटर कार, किसी के पास साइकिल, इसके कोई मायने नहीं है। मायने सिर्फ इस बात के हैं कि शेर आया है और हाथ में जो पड़ा लेके भगना है, बस। इसको बोलते हैं सोशल विल. ये है सोशल विल. अंग्रेजी में इसको सोशल विल बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं इसको संघ की इच्छा। सामाजिक इच्छा नहीं बोलते। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि जो शब्द है समाज, ये हमारा है ही नहीं। समाज शब्द हमारा नहीं है, हमारा जो असली शब्द है वो संघ ही है, क्योंकि जो समाज शब्द है वो पाली के समझ से बना है। समझ, पाली में समाज शब्द नहीं है। समझ का मतलब होता है मेले की भीड़, और समझ ठान का मतलब होता है मेले का स्थान जहाँ मेला लगता है। पहले मेले बहुत लगते थे, मनोरंजन के मेले, तो उनको समझ ठान बोलते थे। समझ माने मेले की भीड़। और समझा भी चरण का मतलब है उस मेले में विचरण करना, घूमना, उसको समझा विचरण बोलते थे।
तो जब लोग इकट्ठे होते थे उसका सिर्फ एक नाम था, समूह जिसको बोलते थे संघ, यानी कि संघ हमारा नाम है, समाज नहीं है। समाज का मतलब तो मेला है, तो हमें दरअसल मेला नहीं इकट्ठा करना है, समाज इकट्ठा नहीं करना है हमें, हमें तो संघ इकट्ठा करना है। और जब संघ में टन होता है, टन को इसको ध्यान रखना, ये पाली का टर्म है, संघ में टन, टन का मतलब आवाज, यानी कि जब दो लोग मिलके आवाज करते हैं, लड़ते हैं, संगठन, तो उसको बोलते हैं संगठन। पाली से संगठन को संगठन बोला है, यानी संगठन का तो मतलब ही बड़ा निगेटिव है। संगठन का मतलब है संघ जो लोग वहाँ हैं साथ में, उनमें टन हो रही है, आवाज आ रही है, वो आपस में एक दूसरे से कोलाइड हो रहे हैं, टकरा रहे हैं, टन की आवाज आ रही है, इसको संगठन बोलते हैं। बाद में इसको संगठन कहने लगे। तो संगठन का तो मतलब ही है कि जहाँ आपस में टन टन करेंगे, लड़ेंगे, वो संगठन। और संघ का मतलब होता है कि तेरे संग रहूँगा, तू मेरे संग रंग, चल मेरे संग, आ मेरे संग। संग संग तो हम खूब इस्तेमाल करते हैं ना, माँ के संग जा रहा हूँ, बाप के संग जा रहा हूँ, भैया के संग जा रहा हूँ, भाइयों के संग जा रहा हूँ, बहनों के संग जा रहा हूँ, अपने मोहल्ले के संग जा रहा हूँ। संग और संग एक ही शब्द है, पाली में गए वाला नहीं है, पाली में घ वाला ही है। बाद में घ वाले को गै में बोलने लगे और संस्कृत करके संघ का संग कर दिया, गै बना दिया, मतलब दोनों का एक है, वही संघ है। जो भैया के संग जाना है, जो बापू के संग जाना है, जो अम्मा के संग जाना है, जो मोहल्ले के संग जाना है, जो गाँव के संग जाना है, वही संघ है, उसी को संघ बोलते हैं, और दूसरा कोई संघ है ही नहीं। ये दो अलग अलग संघ नहीं है। इसलिए बाबा साहब Ambedkar जब हम पाली दे के जाते हैं तो बता के जाते हैं कि ये हमारा कल्याण करने वाली है, इसमें सारी चाबी है इसमें। और यहाँ मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूं वो एक भी एक कमाल की चीज और भी है। उस कमाल की चीज को आप देखिए और इसको पढ़िए, ये आपकी स्क्रीन पे आ गया है। ये बाबा साहब का स्टेटमेंट है जो हमको अपने सीने पर लिखवा लेना चाहिए। अगर हम इसे अपने सीने पर लिखवा ले लेते हैं तो हम बहुत सारी बीमारियों से निकल जाएँगे। वो कहते हैं economic and political issues must be resolve only after achieving the goal of social justice. If political emancipation preceded social emancipation, it will lead to the rule of upper caste Hindu and atrocities on lower caste. Hindi में बताता हूं क्या है, गूगल बड़ा अच्छा है, इंग्लिश को हिंदी में कर देता है, हिंदी को इंग्लिश में। सामाजिक न्याय के लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद ही आर्थिक और राजनीतिक मुद्दों को हल किया जा, जाना चाहिए। यानी कि सबसे पहले सोशल विल है, यानी कि हमारा जो संघ है उसकी इच्छा है। संघ की इच्छा अगर प्राप्त होगी, संघ अगर न्याय के लक्ष्य को प्राप्त कर लेगा, उसके बाद ही आर्थिक यानी पैसे के पीछे भागना चाहिए और राजनीतिक मुद्दों को हल करना चाहिए, तब राजनीतिक समस्या को हल करना चाहिए। यदि राजनीतिक मुक्ति सामाजिक मुक्ति से पहले होती है, यानी कि आप राजनीतिक पावर को पहले पाते हैं और सामाजिक जो विल है, सामाजिक पावर आपको नहीं मिलती है, तो यह उच्च जाति के हिंदुओं के शासन और निचली जातियों पर अत्याचारों को जन्म देती है। ये स्टेटमेंट को हमको अपने सीने पर लिख लेना चाहिए और खासतौर से उन लोगों के लिए है ये स्टेटमेंट जो बाबा साहब की स्टेटमेंट को तोड़ मरोड़ कहते हैं कि बाबा साहब ने कहा है कि मास्टर चाबी पॉलिटिक्स है। <clears throat> Master चाबी पॉलिटिक्स नहीं है भाई। मास्टर चाबी तो बाबा साहब कह रहे हैं कि अगर सामाजिक उत्थान से पहले यानी संघ से पहले आपने अगर पॉलिटिकल पावर ले ली तो दूसरों को फ़ायदा होगा, आपको नहीं होगा, आपके सारे अधिकार चले जाएँगे। और बात सच हो गई उनकी, क्योंकि संघ नहीं बना और पॉलिटिकल पावर के पीछे भगा दिया और कह दिया ताला चाबी लेकर ढूंढते रहो, कहाँ ताला और कहाँ चाबी, कहाँ ताला और कहाँ चाबी। और ये साफ़ लिखा हुआ है कि सबसे पहले आपको सोशल will, social justice और सामाजिक न्याय और संघ पैदा करना है। इस संघ पैदा करने के बारे ही में अंग्रेज़ी में जो एडवोकेट अभिषेक राज है वो बता के गए और कटके सर इसको बार बार बताते हैं। इस बात को बार बार बताते हैं, वो इंग्लिश में बताते हैं, हिंदी में बताते हैं। मैं इसको आज खुल के बता देता हूँ आपको सरल शब्दों में कि अगर शेर आया शेर आया की आवाज़ लगी और वहाँ आपने पहले वोट डालना शुरू कर दिया या पहले ये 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 चुनना शुरू कर दिया कि शेर आया शेर आया, भाई इसके पीछे पहले लठ लेके कौन भगेगा और कौन हमारा मुखिया है, तो एक काम करो भाई शेर वहाँ हमारा इंतज़ार करेगा। अभी एक काम करो कि पहले मुखिया चुन लेते हैं कि लठ लेके सबसे आगे कौन रहेगा, फिर उसके पीछे लठ लेके कौन रहेगा, फिर उसके पीछे लठ लेके कौन रहेगा और हमारा नेता कौन होगा, और तब हम शेर को भगाएँगे। तो आप सोच लो कि इस बीच में शेर कितने बच्चों को खा जाएगा। और सोशल will यानी कि जो सामाजिक इच्छा है, जो संघ की इच्छा है, वो ये कहती है कि इमरजेंसी आई है, संघ आया, सब काम छोड़ो, जो जैसा है भाग लो लठ लेके, तो शेर आवाज़ सुन के भाग जाता है। इसीलिए आपको आवाज़ उठाने के लिए लोग चाहिए, क्योंकि शेर एक आवाज़ से नहीं भगता, एक को तो खा जाएगा, दो को भी, दो को भी जख्मी कर देगा, तीन से थोड़ी बहुत उम्मीद है, मगर सारे लोग अगर भागेंगे और आवाज़ देंगे तो शेर कितना भी ताकतवर हो, वो भीड़ को देख कर, जमवाड़े को देख के भाग जाता है और सारे बच्चे बच जाएँगे, सारा घर बच जाएगा। ये छोटा सा कंसेप्ट जो बाबा साहब ने अंग्रेज़ी में लिखा है, ये हमारा जीवन है। इसको कोई समझा नहीं और जो समझे उन्होंने समझाया नहीं, और जिन्होंने समझाया उनकी किसी ने मानी नहीं, और जिन्होंने मानी उन्होंने आगे काम नहीं किया। आप ये मान के चलो कि ये सारा काम अब आपने करना है, अब आपको इंतज़ार नहीं करना है कि कोई आके इसको बताएगा। तो आपको हर हालत में, हर हालत में, हर हालत में इकट्ठा होना है। और इकट्ठा होना बार बार बताया जाता है कि इकट्ठा होना ही सारे तालों की चाबी है। अलग अलग ताले नहीं खोलने भाई, इकट्ठे हो जाओगे तो सारे ताले खुल जाएँगे, चाहे वो राजनीति का है, चाहे वो प्रबुद्ध भारत बनाने का है, चाहे वो आर्थिक पैसे लेने का है, सरकार से अपने बजट का हिस्सा लेने का है, चाहे वो यूनिवर्सिटी कॉलेज का पढ़ाने का, फ्री में पढ़ाने का है, चाहे वो लड़कों का नौकरी का मसला है, चाहे वो विदेश में रह रहे लोग, लोगों का मसला है, चाहे छोटे बच्चों का है, चाहे माताओं का है, कैसा भी मसला है, वो इकट्ठे होने से सॉल्व होगा और संघ बनाने से सॉल्व होगा। क्योंकि इकट्ठे तो आप बहुत हो रहे हो, उनतीस लाख संगठनों में आप लगातार कह सकते हो कि हम तो कहीं ना कहीं जुड़े हैं। यहाँ जो 319 लोग हैं वो पहले कहीं ना कहीं जुड़े होंगे।
तो वो जुड़े हुए तो हैं, मगर जहाँ वो जुड़े हैं वहाँ पे संगठन है, टन आवाज़ आ रही है, दोनों में आपस में लड़ रहे हैं, उनके टुकड़े हो जाते हैं, क्योंकि वो बने ही इस आधार पर है कि उनके टुकड़े होने ही हैं। वहाँ व्यक्तिवाद होता है, वहाँ नेतागिरी होती है, वहाँ चंदे का धंधा होता है, वहाँ पैसा लिया जाता है जुड़ने और जोड़ने का। वहाँ फैसले एक दो तीन व्यक्ति करते हैं, वो फैसले किसी को मान्य नहीं होते। जब वो फैसले मान्य नहीं होते तो वो टूट जाते हैं। जब वहाँ पैसे का बंटवारा नहीं होता तो वो टूट जाते हैं। जब वहाँ दो चार लोगों की चलती है तो वो टूट जाते हैं। जब वहाँ एक दूसरे को छोटा बड़ा कहा जाता है तो वो टूट जाते हैं। जब वहाँ मंच माला माइक चलती है तो वहाँ लोग टूट टूट जाते हैं। जब वहाँ परिणाम नहीं आते तो लोग टूट जाते हैं। जब उनकी बातें झूठी निकलती हैं तो टूट जाते हैं। जब वो अपने ही डिपार्टमेंटों को नहीं बचा पाते तो लोग टूट जाते हैं। जब वो बार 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 जो बात कहते हैं और वो बात पूरी होने के बाद भी कुछ नहीं मिलता तो लोग टूट जाते हैं। जो वादे किए हैं वो वादे पूरे नहीं होते तो वो टूट टूट जाते हैं। ये सारी की सारी बातें जितनी भी हैं ये सत्तर साल से हम लगातार देख रहे हैं। और अगर हम कुछ नहीं कर रहे हैं तो वो ये नहीं कर रहे हैं जो बाबा साहब ने कहा था कि आपको ऑर्गेनाइज होना है, आपको संघ बनाना है। बाबा साहब ने हमको ग्रुप बनाने के लिए नहीं कहा, हमको पार्टी बनाने के लिए नहीं कहा, हमको राजनीति करने के लिए नहीं कहा। ये सेंटेंस साफ कहता है कि बाबा साहब ने पहले हमको संघ बनाने के लिए कहा है, इकट्ठा होने के लिए कहा है, उसके बाद हमको कुछ और काम करने के लिए कहा है। हमारे लोगों ने इकट्ठा होने को काम नहीं समझा और जिस काम को बाबा साहब ने बाद में कहा था वो बात मानी नहीं बाबा साहब की। तो भाई बाबा साहब को आप विश्व रत्न भी बोलते हो, बाबा साहब को दुनिया का नंबर वन का विद्वान भी बोलते हो, मगर बाबा साहब की बात को नहीं मानते और बाबा साहब की बात को लोगों को टेढ़ी मेढ़ी करके बताते हो। इससे बहुत बड़ी समस्या आ गई है। इस समस्या का जो समाधान है वो सिर्फ एक समाधान है कि बाबा साहब की और बुद्ध की या जिसकी भी बात है जो महापुरुषों की, वो सारी एक बात है, संघं शरणं गच्छामि, संघ में जाना है, संघ बनाना है। या बाबा साहब कहते हैं ऑर्गेनाइज का मतलब है कि संघ बनाना है। या जो हमारे संत हैं और जो डेरे बाबा में जो रहते हैं वो सब कहते हैं कि संगति करो, संगत करो, संगत करो साधु, इसका मतलब संगत में रहना है, साथ साथ रहना है। या और किसी की ना माने तो अपने माँ बाप की मान लें, जब वो कहते हैं भैया संग संग रही हो, संग संग रही हो, ये संग संग जो रही हो और संग संग जो रहना है यही संग है। तो इस संग में आपको अब बहुत तेजी से जुड़ना है और खाली जुड़ना नहीं है, जुड़ के संतुष्ट मत हो जाना कि हम तो यहाँ तीन सौ उन्नीस लोग हैं, तीन सौ चौबीस हम तो जुड़े हुए हैं जी, हमारा काम तो पूरा हो गया। नहीं होता। संघ में सबको काम करना पड़ता है। जुड़ना है और जोड़ना है, यही दो काम है। और जो लोग दुनिया में सफल हैं वो यही दो काम करते हैं। इस बार एक बड़ा फायदा है कि ये संघ जो पहले से चला आ रहा है, बुद्ध से भी पहले से चला आ रहा है, और जब ये अब यहाँ आ चुका है और सब बिल्डिंग मीनार इसकी तैयार है और मिल गई है आपको, झाड़ पूंछ के इसमें आ गए हैं, तो इस बात की गारंटी है कि ये कभी टूटेगा नहीं। ये पहले भी नहीं टूटा, ये टूटेगा नहीं। क्यों नहीं टूटेगा?
इसमें पद नहीं है, क्योंकि आदमी जो तोड़ता है वो पद वाला तोड़ता है, जिसको आपने पद दे दिया। जैसे मान लो ये संघ है और संघ के अंदर अब तो पूरे देश में विदेश में जा चुका है और बहुत तेजी से बढ़ रहा है और एस्टेब्लिश हो गया और चल रहा है तेजी से। इस संघ का एक सपोज लोगों ने कहा या हाउस ने कहा कि आज इसका एक मालिक बना लेते हैं, यानी कि इसका एक अध्यक्ष चुन लेते हैं या इसका एक प्रधान चुन लेते हैं या जनरल सेक्रेटरी चुन लेते हैं और उसको सारी पावर दे देते हैं, तो संघ तो खत्म हो गया, क्योंकि संघ में नेता नहीं होता। संघ तो सारे डिसीजन खुद करता है, मगर नेता चुन लिया तो संगठन बन गया। उस व्यक्ति को खरीदना, उसको बेचना, उसको धमकाना, उसको दबाना, उसको जेल का डर दिखाना, उसके पैसे चोरी हो जाएंगे वो दिखाना, उसके पैसे को ले जाएगा, कुछ उस पर केस बन जाएगा उसका डर, या वो अपने बच्चों को दे जाए, या वो अपने चहेतों को दे जाए, या वो बिना किसी को कुछ कहे मर जाए, या उसका एक्सीडेंट हो जाए, या उसका अपहरण हो जाए, या वो किसी दूसरे की बात मानने लगे, या उसका कोई अपना लालच आ जाए। बहुत सारी बातें होती हैं व्यक्ति को खत्म होने के लिए। कई बार दबाव, मजबूरी, कुछ भी हो सकता है। तो जिसको सारी पावर दे दी, अगर वो खत्म हो गया तो, तो सब गया, नया बंदा है नहीं। इसलिए संघ कभी खत्म नहीं होगा, क्योंकि इसमें व्यक्ति कभी ऊपर आएगा ही नहीं, संघ आएगा जब आएगा। अच्छा, पांच सात लोग, दस लोग जो यहाँ ज्यादा काम करते हैं, जिनको स्पोक बोलते हैं, मान लो उनके मन बदल गए, मान लो उनके ज्यादा नाम वाम हो गए, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, उनकी ख्याति हो गई, लोगों ने कहा जी ये बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, जैसे मैं ही हूं मान लो कि भाई ये बहुत बढ़िया बोल रहे हैं, ये नौ महीने से खूब टाइम टाइम कर रहे हैं और ये इनका भाषण वाषण ठीक ठाक है, और मैं कल को बदल जाऊं और मैं लालच में आ जाऊं या दबाव में आ जाऊं या कुछ भी आ जाऊं, तो आ जाओ, संघ छोड़ो, निकल जाओ, संघ मेरे को निकाल देगा, मैं खत्म हो जाऊंगा, जो मैं यहाँ काम करता हूं वो काम बंद हो जाएगा, मगर मेरे जाने से मेरा काम बंद होगा, संघ का काम बंद नहीं होगा, क्योंकि संघ की विचारधारा मेरी विचारधारा नहीं है, क्योंकि संघ के नियम मेरे नियम नहीं है। यहाँ कोई भी व्यक्ति की विचारधारा नहीं चलती, यहाँ कोई भी व्यक्ति इसका स्वामी नहीं बन सकता, क्योंकि उसके पास कुछ है ही नहीं, ना तो पद है, ना उसके पास विचारधारा है, ना ही वो यहाँ का मालिक है। उसके पास सिर्फ एक चीज है कि वो खुद अपना जो अकेला बंदा है वो जा सकता है, तो वो चला जाए, तो उसके जाने से संघ पर फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उसके पास कुछ है नहीं। वो आएगा तो अपना योगदान संघ में देगा। तो ऐसे ऐसे अगर दस बंदे भी चले जाएं तो भी संघ का कुछ नहीं बिगड़ता, क्योंकि संघ के नियम भी पुराने हैं और वही चलते हैं। यहाँ विचारधारा वही चलती है जो बुद्ध की है, विचारधारा वही चलती है जो बाबा साहब की है, विचारधारा वही चलती है जो कबीर साहब की है, विचारधारा वही चलती है जो महापुरुषों की है। यहाँ विचारधारा वही चलती है जो बुद्ध से पहले समण संघ की थी, यानी संघ की थी। तो हम कोई नई विचारधारा भी लेके नहीं आते, तो विचारधारा वही है, नियम भी वही है, सिर्फ यहाँ काम करना है, क्योंकि बाहर के विचार की जरूरत नहीं है। हमारे तो महापुरुषों के ऑलरेडी इतने विचार हैं कि दुनिया लेगी इनके विचारों को, हमने नहीं अपनाया, दुनिया फायदा उठा रही है, दुनिया संग ले गई हमारा, और वो संगी बन गए, उन्होंने पूरा मजा कर लिया जी, जीवन का, उनके बच्चे भी मौज में आ गए, उनकी तो सैकड़ों पीढ़ी ऐसी हो गई है कि वो ना भी कमाए तो भी खा लेंगी। हमारी हालत खराब है।
इसलिए बेफिक्र होकर यहाँ काम करें, बेफिक्र होके। इस बार एक फायदा और भी है, आपकी मेहनत को कोई खा भी नहीं सकता। यानी कि जैसे यहाँ आपने काम करना शुरू किया आज से, आज तारीख सात तारीख से काम करना शुरू किया, आपकी उम्र कुछ भी है, चाहे आप पढ़े हैं चाहे लिखे हैं या ज़्यादा पढ़े हैं कम पढ़े हैं, या आप महिला हैं या पुरुष हैं, क्या एज है, क्या काम करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप समण होने चाहिए। तो आपने काम शुरू किया सात तारीख से और आपकी एज मान लो आज यहाँ चौबीस साल की है और आठ तारीख को कोई साठ साल का आदमी कहता है जी मैं काम करूंगा, तो वो साठ साल का आदमी चौबीस साल के आदमी को धमका नहीं सकता, क्योंकि यहाँ सबके काम लिखे जा रहे हैं और जो पहले आता है वो सीनियर होता है। और यहाँ सब एक दूसरे को सर कह के बोलते हैं और महिलाओं को बहन जी कह के बोलते हैं, तो इज्जत बराबर है। तो यहाँ बैठते भी सारे के सारे नीचे ही हैं। तो ये जो समण संघ के सारे नियम हैं और जो कायदे हैं वो सारे के सारे यहीं रहेंगे, व्यक्ति आते जाते रहेंगे। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि समण संघ जो पुराना, पहले तो संघ ही बोला करते थे, अभी समण संघ तो इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि जो संघ को ले गए तो उनका जो बमण है, जो संघ को ले गए तो ले गए, क्योंकि ये तो यूनिवर्सल है, ये तो नियम खुले हुए हैं, कोई भी अपना सकता है, इस पर किसी का कॉपीराइट तो है नहीं। बुद्ध के संघ के नियमों को सारी दुनिया ले गई, ले जाओ भाई, मगर जिनके खानदान के नियम थे, जो समण संघी असली थे, उन्होंने इसको अपनाया नहीं, तो अब अपना लो भाई, कौन मना करता है। तो वो सारे के सारे नियम ऐसे के ऐसे ही हैं, कोई भी व्यक्ति उनको इस्तेमाल कर सकता है। तो हमारा नंबर आ गया, हमको समझ में आ गया कि इस नियम से पहले भी फायदा हुआ, इनसे अभी भी फायदा होगा और फायदा हो रहा है। फायदा इसलिए हो रहा है कि अब जैसे जैसे समण संघ में लोग मिलते जा रहे हैं, वैसे वैसे उनको अपना परिवार बड़ा होता दिखाई दे रहा है और उसके फायदे होने शुरू हो गए। तो यहाँ कभी cast की बात नहीं होती, क्योंकि समण जो लोग थे उनमें कभी cast थी ही नहीं। अच्छा, एक कमाल की बात है, एक शब्द आता है पाली में समजातिक, जो जिसको कहते हैं कि समजाति का मतलब है कि बराबर, और जात माने होता है, जातिक माने होता है उत्पन्न होना यानी पैदा होना। तो समजाति का मतलब होता है कि जैसे कहीं झाड़ियां हैं बहुत सारी और वो एक ही तरह की झाड़ी है, जैसे लेमन ग्रास है और लेमन ग्रास कहीं जंगल में पैदा हो रही है, तो हम उसको कहते हैं ये समजातिक है, यानी कि इनकी उत्पत्ति एक जैसी है। तो कहीं सारे अगर नीम के पेड़ लगे हुए हैं तो कहते हैं नीम के पेड़ यहाँ समजातिक हैं, यानी एक से उत्पन्न हो रहे हैं। ऐसे ही कहीं जानवर हैं और चूहे चूहे कहीं पर हैं तो हम कहते हैं ये समजातिक हैं, यानी कि एक से ही ये उत्पन्न हुए हुए हैं। तो समजातिक का मतलब होता है जाति माने उत्पन्न होना और सम माने बराबर, यानी एक से समान। तो समान रूप से जो उत्पन्न होते हैं उनका अलग अलग है। तो समजातिक बहुत सारे लोग हो सकते हैं, मगर समाज शब्द कहीं दूर दूर तक भी है नहीं। इसलिए आप हर हालत में अपने आप को, क्योंकि आप पुराने संगी रहे हैं, वैसा मानकर काम करें। और काम करने का सीधा सा फार्मूला है कि यहाँ जो चैट बॉक्स है उसमें लिख दें कि हमें काम करना है, नहीं तो आप किसी को बता दें कि हमें काम करना है। काम करना ही पड़ेगा, अगर काम नहीं करेंगे तो आपका काम खराब हो जाएगा। ये ध्यान रखना, काम करना पड़ेगा तो काम ठीक होगा, वरना तो कुछ नहीं मिलने वाला, सब खत्म हो जाएगा। और हमारे इंजीनियर साहब ने कहा था कि आरक्षण पे आज बोलना है। पाँच मिनट में आरक्षण से बता देता हूँ। जो आरक्षण है, वो आरक्षण हमें ज़बरदस्ती दिया गया है। ज़बरदस्ती इसलिए है क्योंकि बाबा साहब ने जो सिस्टम बनाया था और जो उनकी सोच थी, वो ये थी कि हम लोग जब सत्ता होगी, जहाँ सारा बजट आता है, जहाँ सारा पैसा आता है, उसमें हम अपने देखभाल खुद करेंगे, अपना काम खुद करेंगे। देश तो हमारा ही है, इसलिए उन्होंने कभी दूसरे देश की बात नहीं की, क्योंकि देश हमारा है, हम क्यों मांगेंगे दूसरा देश? वो देश तो हमारा, हम क्यों अपने देश के टुकड़े करेंगे? वो जानते थे इस बात को, और चूँकि अधिकार भी चाहिए थे, इसलिए उन्होंने ये कहा कि जो दबे कुचले लोग हैं, वो अपना मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट खुद चुनेंगे और अलग से चुनेंगे। तो अलग को सेपरेट बोलते हैं और इलेक्ट्रोल का मतलब चुनाव हो गया, तो अलग से चुनाव करेंगे। उन्होंने समझाया कि भाई ये जो लोग हैं, अगर ये अलग अपनी तरफ़ से नहीं चुनेंगे, अपना चुनाव नहीं करेंगे, तो इनके अधिकार सुरक्षित नहीं रहेंगे। कोई और आदमी जो इनके जैसा नहीं है, जो इनमें से नहीं है, वो इनको ना तो न्याय दे सकता है, ना इनका प्रतिनिधित्व कर सकता है। ये ठीक ऐसे है जैसे रिक्शे चलाने वालों का जो नेता होता है, वो वो होता है जो करोड़पति होता है, जो करोड़पति घर में रहता है। वो रिक्शे चलाने वालों का फैसला करता है। भाई वो रिक्शे चलाने वालों का कभी ज़िंदगी में फैसला कर ही नहीं सकता, क्योंकि वो तो रिक्शे में बैठता है, वो चलाता तो है नहीं। इसलिए हमारे लोगों का फैसला हम करेंगे, ये बात अंग्रेज़ों को समझ में आ गई और उन्होंने हमको सेपरेट इलेक्ट्रोल दे दिया। तो ये बात जो हमारे विरोधी लोग थे, जिनको ये पता था कि अब क्या होने वाला है, उनको भी समझ में आ गई कि cast खत्म हो गई, यानी सेपरेट इलेक्ट्रोल होने के बाद में cast की अहमियत खत्म हो गई और cast की अहमियत खत्म हो गई, cast जड़ से खत्म कर दी डॉक्टर Ambedkar ने, तो फिर ये हमारे गुलाम नहीं रहेंगे, और ये हमारे गुलाम नहीं रहेंगे तो फिर सारे काम हमें करने पड़ेंगे, अपनी टट्टी उठाने के, साफ करने के, सड़क साफ करने के, कपड़े धोने के, प्रेस करने के, ये सारे जो काम है जिनको गंदा काम बोला जाता है वो हमें करने पड़ेंगे। ये गुलाम निकल जाएँगे हमारे हाथ से, <clears throat> हम कोई इन पर दबाव नहीं बना पाएँगे। इसलिए उस बुढ़े को बैठा दिया कि तू बैठ जा, भूख हड़ताल कर। और जैसा माहौल आज है, कैसा माहौल है आज, हर जगह ये चर्चा हो रही है कि Lata Mangeshkar is the greatest singer of the universe, हर जगह चर्चा हो रही है, जबकि पूरा का पूरा दुनिया जानती है कि जिसको मौका मिलता है वो आगे बढ़ता ही बढ़ता है। जैसे कांबली को मौका नहीं मिला, विनोद कांबली को, जबकि वो अच्छा खिलाड़ी था, और तेंदुलकर को मौका मिला, तो तेंदुलकर अगर पहले नंबर पे आएगा तो रन ज्यादा बनाएगा, क्योंकि जो पहले नंबर पर आएगा उसको ओवर ज्यादा खेलने को मिलेंगे, ज्यादा बॉल मिलेंगी, ज्यादा रन बनाएगा, वो आराम से खेलेगा, उस पर दबाव नहीं है। और जो छठे नंबर पर खेलने आएगा वो दबाव में रहेगा, तो दबाव में आउट हो जाता है। इसलिए दुनिया में जो भी लोग पहले खेलने आए उन्होंने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं, चाहे वो सुनील गावस्कर है, चाहे वो तेंदुलकर है, चाहे वो जो बड़े बड़े इंग्लैंड में खिलाड़ी हैं या न्यूजीलैंड में, वेस्ट इंडीज में, उन सबके रिकॉर्ड हैं कि जो पहले उतरेगा, ओपनिंग करेगा, उसके रन हमेशा ज्यादा बनेंगे, क्योंकि मौका ज्यादा मिला है उसे।
तो वैसे ही जिसको गाने का मौका मिलता है वो ज़्यादा गाना गाएगा, और फिर जो गाना गाता है वो तो पैसा लेता है, वो तो उसका बिज़नेस है, मगर उसको ऐसे हाईलाइट करते हैं जैसे पता नहीं भारत में क्या हो गया क्या नहीं हो गया। भारत गाने बजाने वालों का देश नहीं रहा है, भारत तो कर्म भूमि रही है, या कर्म करने वाले लोग रहे हैं। गाजा गाना बजाना और नाचना तो एक साइड में रहा है, बल्कि लोगों ने इसको कभी पसंद नहीं किया। कुछ लोग क्या करते थे जिनको कुछ भांड वगैरह बोला करते थे। तो यहाँ स्थिति ये होती है कि उसको उछाला कितना जाए, तो उतना उछाला, इतना उछाला, उस समय मीडिया ने इतना प्रचार किया, गांधी बैठ गया, बुड्ढा बैठ गया, मर जाएगा, डॉक्टर Ambedkar हत्यारे, डॉक्टर Ambedkar ने ऐसा किया, मानसिक रूप से दबाव डालना शुरू किया। इतना दबाव डाला, इतना दबाव डाला, मगर बाबा साहब झुके नहीं। लास्ट में ये थ्रेट आई कि भाई दंगे कराए जाएँगे और जो इनके लोग हैं जिनके लिए ये सेपरेट इलेक्टोरल लेके आए हैं उन पर हमला होगा, वो मारे जाएँगे। और उनके पास तो लाठी भी नहीं, डंडी भी नहीं, वो बेचारे को जानते भी नहीं, उनके पास तो पूरा खाना भी नहीं, वो तो अच्छी तरह से चल भी नहीं सकते, लड़ने की तो बात छोड़ो। यहाँ बाबा साहब Ambedkar झुक गए, वो घुटनों पे आ गए कि भाई समाज के लिए क्या है, समाज ही अगर संघ के लिए क्या, संघ ही खत्म हो जाएगा तो दिक्कत आ जाएगी। तो उन्होंने क्या चाल चली, एक तो वो जो सेपरेट इलेक्ट्रोल है वो ले लिया हमारा, और दूसरा उन्होंने क्या किया कि जातियाँ हमें पकड़ा दी दोबारा से, कि भाई जातियाँ जो डॉक्टर Ambedkar ने बड़ी चालाकी से खत्म कर दी एक ही झटके में, वो खत्म नहीं होने देंगे, वो और उन्होंने बढ़ा दी। उन्होंने क्या कहा कि हम आपके लोगों को सरकार में नौकरियाँ देते हैं जितनी उनकी परसेंटेज है। भाई परसेंटेज के हिसाब से तो नेचुरल राइट पूरे देश में हर आदमी का बनता है, जिसकी जितनी हिस्से जनसंख्या है उसकी उतनी हिस्सेदारी है, ये तो नेचुरल राइट है। हमें मिला क्या एक्स्ट्रा, क्या क्या मिला, एक एहसान और हो गया, मतलब हमारा सेपरेट इलेक्टोरल चला गया और जबरदस्ती। अच्छा, इस इस पूरे के पूरे प्रकरण में कहीं अंग्रेज नहीं है, इसलिए ये जो ये जो जजमेंट हुई है, ये जो समझौता हुआ है, ये समझौता उस जो भी हुआ है ये इलीगल है, क्योंकि इसमें अंग्रेज पार्टी नहीं है, गांधी कहीं पार्टी था नहीं। तो गांधी और डॉक्टर Ambedkar के बीच का जो समझौता है वो इलीगल है, क्योंकि गांधी उसमें पार्टी नहीं, अंग्रेज पार्टी थे तो अंग्रेज आने चाहिए थे। तो उन्होंने कहा कि नौकरियाँ मिलेंगी और नौकरियाँ मिलेंगी आपको जाति के आधार से। तो जाति के आधार पे नौकरियाँ मिली, तो पहले जाति का सर्टिफिकेट बनवाओ, पहले तो पढ़ के आओ, फिर जाति का सर्टिफिकेट बनवाओ, और फिर पूरी जिंदगी उस जाति के सर्टिफिकेट को लेकर ढो कि भाई ये तो हम शेड्यूल cast के उससे लेके आए। अच्छा, ऊपर से ये कि ये तो इनको रिजर्वेशन की नौकरी मिली है, रिजर्व में नौकरी मिली है, और ये कुछ जानते नहीं पहचानते नहीं, ये ड्रामा। और अच्छा, उसके बाद वो नौकरियाँ हमारी खत्म करने का लगातार लगातार सिस्टम चलता रहा। दफ्तर में हमको आने नहीं दिया, पहले कह दिया अवेलेबल नहीं है, फिर कह दिया अवेलेबल है मगर एजुकेट नहीं है, प्रॉपर एजुकेट नहीं है, पर एजुकेट है तो सूटेबल नहीं है, तो सूटेबल नहीं है तो बहुत सारी चीज़ें लगा लगा के, क्वेरी लगा लगा के फाइलें वापस जाती नहीं, तो बहुत दिन तक तो नौकरी दी नहीं। और ये थोड़ी बहुत नौकरियाँ मिली पाँच सात परसेंट, इनमें भी हमारे लोगों को परेशान करते रहते हैं कि इनको कुछ आता नहीं जाता नहीं, रिजर्वेशन नौकरी मिली है, ऐसे मिली है, वैसे मिली है, ये सारी बातें चलती रहीं। जबकि जो नौकरियाँ आरक्षण से मिलती हैं, ये बात आप अच्छी तरह से समझ लो, इस समय दो सौ छियानवे लोग हैं, कि नौकरी आरक्षण से है, एजुकेशन जो मिलती है उसमें हमें पूरे नंबर लेके आने पड़ते हैं, यानी कि जो पढ़ाया गया है और जो नौकरी के लिए रिक्वायरमेंट है वो हमें पूरी करनी है। तो जितनी रिक्वायरमेंट है वो हम पूरी करते हैं, और अगर हम काम नहीं करेंगे तो हमको नौकरी से निकाल देंगे। इसलिए सारे लोग बराबर काम करते हैं। और आज तो स्थिति यह है कि सारे दफ्तरों में जो शेड्यूल cast और शेड्यूल ट्राइब के लोग हैं वही ज्यादा काम कर रहे हैं और थोड़े बहुत ओबीसी काम कर रहे हैं। अगर उठा के देखोगे तो अधिकतर मेहनत वही कर रहे हैं। तो आरक्षण जो मिला हमको वो हमारी मर्जी के अगेंस्ट में मिला, और बाबा साहब इसको कभी नहीं लेना चाहते थे, मगर ये थे कि कुछ नहीं मिल रहा है तो कुछ सही, वो ले लिया। तो ये उम्मीद में लिया उन्होंने कि ये आरक्षण से नौकरी लेंगे, नौकरी लेने के बाद में ये अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, ये कुछ बड़े बाबू बनेंगे, बड़े अफसर बनेंगे, बड़े जानकार बनेंगे, एजुकेट होंगे, तो ये फिर एजुकेट होने के बाद ऑर्गेनाइज होंगे, तो फिर ये एजिटेट करेंगे। पर बाबा साहब का सपना पूरा नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि जो लोग पढ़े लिखे उन्होंने छोटे छोटे ग्रुप बना दिए और छोटे छोटे ग्रुप बना के वो फाइट करने लगे। कहने लगे हम आरक्षण बचाएंगे, तो आरक्षण तो क्या बचा, उनके डिपार्टमेंट में बिक गए। कहने लगे हम प्रबुद्ध भारत बनाएंगे, प्रबुद्ध प्रबुद्ध भारत तो क्या क्या बना, बल्कि यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे संघ और टुकड़े हो गए। उन्होंने कहा हम राजनीति करेंगे, राजनीति तो क्या हुई, वो राजनीति के छोटे छोटे टुकड़े हो गए, वो आपस में लड़ने लगे। लड़कों ने कहा हम दलबल बनाएंगे, सामाजिक काम करेंगे, सामाजिक काम बाद में करते, वो टिकट की लाइन में पहले लग गए। लोगों ने कहा कि हम यूनिवर्सिटी स्कूल खोलेंगे, उनको ये नहीं पता कि हम यूनिवर्सिटी स्कूल खोलने का काम कर ही नहीं सकते, क्योंकि हमारी जन जनसंख्या तीस करोड़ है और हमको तीस करोड़ के हिसाब से यूनिवर्सिटी स्कूल चाहिए और वो हमारे पास पैसा नहीं है, हमको गवर्नमेंट से लेना पड़ेगा। ये उनको समझ में नहीं आई। उनको लगता है कि एक आध स्कूल खोल के उन्होंने बाबा साहब के प्रति अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है। आर्थिक आधार पर हम कुछ कर नहीं सकते क्योंकि पैसे नहीं हमारे पास में, ना तो हमारे पास में दुकान है, ना हमारे पास में जमीन है, ना इंडस्ट्री है, ना मार्केट है। तो ये सब चीज हमारे पास है नहीं। ले दे के हमारे पास एक जनसंख्या बल है। अगर हम उसको इकट्ठा कर पाए और संविधान के रहते इकट्ठा कर पाए तो जो स्टेटमेंट मैंने आपको दिखाई थी उसके अनुसार हम फिर राजनीतिक विल या सोशल विल या इकोनॉमिक विल या एजुकेशनल विल जो भी कुछ है वो हम पूरी कर सकते हैं। और अगर हम इकट्ठे नहीं हो पाए तो बाबा साहब Ambedkar साफ कह के गए भाई कि अगर आप संघ नहीं बना पाए तो भूल जाना, फिर आप कुछ नहीं कर पाते। और अगर आपने राजनीति शुरू कर दी संघ बनाने से पहले तो फायदा दूसरे लोगों का होगा और दूसरे लोगों का फायदा हो रहा है। इसको बाबा साहब ने जो भविष्यवाणी की वो दिखाई देती है, साफ साफ दिखाई देती है। किसी को ना समझ में आए तो वो स्टेटमेंट में है, मैं फिर दोबारा से दिखा दूंगा, उसको वो कॉपी कर सकता है, उसकी कॉपी पेस्ट ले, ले, ले सकता है और उसको लोगों को पढ़ाए और समझाए कि सामाजिक न्याय के लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद ही आर्थिक और राजनीतिक मुद्दों को हल किया जाना चाहिए। यदि राजनीतिक मुक्ति सामाजिक मुक्ति से पहले होती है तो यह उच्च जाति के हिंदुओं के शासन और निचली जातियों पर अत्याचार को जन्म देगी। ये बिल्कुल स्पष्ट और बिल्कुल साफ साफ है जो बाबा साहब की कोटेशन है, इनको याद रखना चाहिए। इसलिए हमको जुड़ना चाहिए, जोड़ना चाहिए, जुड़ना चाहिए, जोड़ना चाहिए और अपना संघ बनाना चाहिए। बाबा साहब का आदेश स्पष्ट आदेश है, उसके बाद संघ जो करना चाहे वो करे, फिर संघ की छूट होती है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।